आज का क्लास जो है एक छोटे से सवाल से शुरू करता हूं। पकड़ लीजिए 306 गुना दो सौ सैंतालीस बटे two twenty one into fifty seven है। क्या आप 10 सेकंड में काट सकते हैं? नहीं, चलिए 20 सेकंड देते हैं ना, 30 सेकंड दे दिए चलिए। अच्छा ठीक है, अब तेज हैं तो एक मिनट दे दिए। तो कहने का मतलब क्या है? कहने का मतलब है कि हम जिस विधि से सीखते हैं, और भाई ये कंपटीशन की, चाहे आप कंपटीशन पुलिस के देने जा रहे हैं या आप यूपीएससी देने जा रहे हैं, बैंक तो बहुत ज्यादा जरूरी है। तो ये आपको मेंटली भी काटना आना चाहिए बिना कागज कलम का भी। मैं किसी किताब की बात नहीं कर रहा हूं ना मैं मोबाइल की बात कर रहा हूं। मोबाइल का कैलकुलेटर डाल दीजिए, मैं जानता हूं, तो भी 10 सेकंड में नहीं होगा। ना किसी फार्मूला की बात करूंगा, ठीक है ना, मतलब कोई किताब पढ़ने की बात नहीं करूंगा, कोई फार्मूला या रट्टा मारने की बात नहीं करूंगा, मोबाइल से या किसी एप्लीकेशन पे बात नहीं करूंगा, और बड़े स्वाभाविक ढंग से आप इसे कर सकते हैं। तो जो इस वीडियो को देख रहे हैं, चाहे वो तेज तरार हो या कमजोर हो, दोनों के लिए बहुत जरूरी है। अगर तेज तरार हैं तो आपको समय को कम करने के लिए आप कोई भी competitive Exam देने जा रहे हैं तो आपको जरूरी है। और अगर गणित में कमजोर हैं तो भैया गणित के सवाल पढ़ के समझेंगे कब, और कैलकुलेशन करने में देर कर देंगे तो हो गया। अब बिना कैलकुलेशन का तो कोई सवाल होता नहीं है। तो कैलकुलेशन तेजी से कैसे किया जाए उस पे बात करते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। चलिए दूसरा लिया, उसे मैंने आज ये आप जब सीखेंगे तो फिर आप जो थंबनेल में सवाल दिया गया है आप खुद करेंगे, और मेरा दावा है आप कागज कलम तक नहीं उठाएंगे। सबसे पहले देखिए, जब ये काटना होता है ना, तो आपको एक सौ तिरपन देख के ही आपको याद आ जाना चाहिए ये किसका गुणक है। 238 देख के ही आपको याद आना चाहिए ये किसका गुणक है, मतलब किससे किससे गुणा करने पर 238 आता है। 323 देखते ही आपको आ जाना चाहिए, तभी आप बिजली बन सकते हैं। और ये बिजली अगर आप कफन बांध लिए तो 3 दिन, नहीं तो मस्ती में करते हैं तो 7 दिन। तो चलिए हम समझते हैं। तो पहले जो है पहाड़ा जो है हम उसी को उल्टा करके पढ़ेंगे। हमने यहाँ 34 है, मतलब 17 दूनी चौंतीस होता है, आप यही जानते हैं। तो मैं चौंतीस देख के पहले दिमाग में रिकॉर्ड करने के लिए बोल रहा हूं, ये सत्रह दूनी चौंतीस होता है। एक दूसरे तरीके से करेंगे इसे। हाँ, अब जैसे इक्यावन आ गया, अब हम जानते हैं कि सत्रह तिया इक्यावन। अब पकड़ लीजिए एक सौ तिरपन, देखो ये एक साथ पहाड़ा की तरह नहीं है, टेबल्स की तरह नहीं है, सेवनटीन टू जा सेवनटीन थ्री जा सेवनटीन फोर जा, ऐसे नहीं जा रहे हैं हम, एक सौ तिरपन देख रहे हैं। तो एक सौ तिरपन देखते ही हमें क्या होना हो जाना चाहिए, सेवनटीन नाइन जा वन फिफ्टी थ्री, ठीक है। तो मुझे क्या पहचानना है, टेबल्स नहीं। अब एक आप कंपटीशन देने जा रहे हैं तो आपकी दूसरी तैयारी होनी चाहिए। अब देखिए एक सौ उन्नीस है, क्या है, सेवनटीन सेवन जा वन वन नाइन, सॉरी। अब जो है हम एक ये जो है एक सिंबॉलिक जिफ है, देखिए इसमें तीन बॉक्स है। अब आपको करना क्या होगा, सबसे पहले सबसे पहले चार्ट पेपर, क्या मैंने बोला, चार्ट पेपर। किसी भी दुकान में चले जाइए, आ, मतलब जहां किताब बिकते हैं, आप चार्ट पेपर बोलिएगा तो देगा उसे। और उस बराबर क्या उसके दो कलर होते हैं, एक फ्रंट का कलर होता है, इसका थोड़ा सा मोटा लेंगे कि एक सप्ताह तक जब इसे इस्तेमाल करेंगे तो आपको हो। अब देखिए ये बैक है, ठीक है ना, और फ्रंट में क्या था, फ्रंट में केवल चौंतीस लिखा हुआ था। अब देखिए यहां पे आपको तीन डब्बे लेने हैं, ध्यान से आप सुनेंगे। अब जैसे सत्रह का पहाड़ा, तो फ्रंट में केवल चौंतीस लिखा हुआ है, बैक में चौंतीस और सत्रह गुणे दो लिखा है, फिर फ्रंट में इक्यावन है जैसे मैंने पहले दिखाया था, ठीक है ना, और बैक में सत्रह गुणे तीन, ऐसे करके पकड़ लीजिए सत्रह की पहाड़ा करेंगे। अब देखिए यहां पर जब आप सबसे पहले डालते हैं ना, आपके पास नौ कार्ड है, ठीक है ना, ऐसे पकड़ लीजिए, पहले सत्रह से नौ करेंगे, फिर देखिए सत्रह गुने ग्यारह कैलकुलेटर मार के लिखेंगे, ठीक है ना। तो फिर यहां पर जो है आपके सत्रह कार्ड बनेंगे, सत्रह सत्रह का, सोलह के भी सत्रह कार्ड बनेंगे, पंद्रह के भी सत्रह कार्ड बनेंगे। तो ये सत्रह कार्ड मतलब हमें जरूरत पड़ता है, सत्रह का स्क्वायर ही वर्ग ही नहीं, सत्रह अठारह भी तीन सौ छह भी आता है भाई, तीन सौ छह को भी काटना पड़ता है। तो हमें अगर पता है तो तीन सौ छह तो हम तो सत्रह गुने अठारह पकड़ के निकल जाते हैं, इसीलिए बोला कागज कलम की जरूरत नहीं है, थोड़ा सा मेहनत है, उसे समझ लीजिए, ध्यान से समझिएगा। ये क्या हो रहा है देखिए कि पहले पूरा कार्ड अपने रखा हुआ है, अब कार्ड को देख के एक बार जैसे बी देखा आपने, जैसे चौंतीस देखा, अब सत्रह दूनी चौंतीस अगर है आपने सही बोला है तो इसको दो नंबर में डाल देते हैं, और अगर आपने गलत बोला, जैसे यहाँ गलत बोला है तो इसको यहाँ पे रख लेते हैं, और दो कार्ड आपने सही जो बोला था दो नंबर में कर देते हैं, ठीक है ना। इस तरह करके एक नंबर से सारे कार्ड को आप पहले दो नंबर में ले जाते हैं, ठीक है। गलत होगा तो छोड़ देना है एक एक कार्ड करके, और सही होगा तो ले जाना है। ये दो, दो नंबर में रख दिए। तो पहले आप क्या करेंगे, इसको दो पार्ट में करेंगे। पहले नौ कार्ड इधर लेंगे, ठीक है, फिर नौ कार्ड लेंगे। पहले नौ कार्ड लेंगे, उसका दो नंबर तक बॉक्स में लाएंगे, फिर सत्रह ग्यारह से सत्रह उन्नीस का लिख के फिर यहां पर आपका जो है सत्रह कार्ड हो गए। अब सत्रह कार्ड को सबसे पहले दो नंबर में लेके जाएंगे, जो सही होगा वही जाएगा, जो गलत होगा एक नंबर में रह जाएगा। फिर दो नंबर से, जैसे ये सुबह का एक आपने किया, ये खाने की तरह है और मजा आता है यार। कोई आपको पढ़ाई लिखाई किताब कुछ नहीं चाहिए, वो सब जो करना है करते रहिए आप अपना। यहाँ तो वो बन जाइए जो आपका टीचर भी नहीं कर सकता। अब वहां से फिर क्या है, ये आपने सुबह में कर लिया, ज्यादा नहीं लगता है यार, सॉरी फॉर माय वर्ड, बहुत ज्यादा कमजोर हो तो भी आप 45 मिनट में कर लोगे, करके देख लेना। फिर दो नंबर से इसे ना आप चला के तीन नंबर पे लाइए, तो गलत जो होगा वो एक नंबर में चला, चला जाएगा, सही जो होगा तीन नंबर में, जो गलत होगा, जैसे ये सी गलत है, देखो ये एक नंबर में आता है, गलत वाला दो नंबर पे नहीं रहेगा, जो गलत होगा एक नंबर पे जाएगा, ठीक है ना। फिर क्या है कि आपका जो ऐसे करके आप देखेंगे फिर पीछे आपका एक नंबर में रह गया है, आपको दो नंबर से तीन नंबर लेके जाना है, आप समझ गए। तो एक नंबर वाले को, ये सेकंड सिटिंग की बात कर रहा हूं, अब एक नंबर को आप दो नंबर में ले जाते हैं, जब एक नंबर से दो नंबर पूरा चला जाता है फिर दो नंबर से तीन नंबर ले जाते हैं, और दो नंबर से तीन नंबर में कोई गलती हो जाता है तो एक नंबर में डालते हैं। ये, ये एक फ्लैश कार्ड है और विश्व मानता है, और ये 200 साल से इस्तेमाल होते हैं। और सबसे बड़ी बात है, सात दिन का दो सेशन करो, तीन सेशन तो बहुत बढ़िया है, बड़े तरीके के साथ सीखोगे। क्या-क्या सीखना है, पहले आप सीखिए सत्रह, अठारह, उन्नीस, फिर पीछे जाइए पंद्रह, चौदह, तेरह। क्या कि पंद्रह, चौदह, तेरह होगा तो उसका फिफ्टी परसेंट तो यहीं पे आ जाता है ना, तो इस तरह से ज्यादा बोझ नहीं है। तो आशा करता हूं कि आप इन चीजों को समझ चुके होंगे, ठीक है ना। देखिए ये सेशन टू ये दिखा रहा है, फिर ये सेशन थ्री, ये तीन सेशन होते हैं, ठीक है ना। तो मतलब ये तीन सेशन के बाद आपका सारा सही, कुछ भी दोनों में नहीं होना चाहिए, ये हो, हो जाता है। तो तीन सेशन के बाद होता है, आप समझ गए।
अब चलिए हम इसे काटते हैं। तो देखिए हमारे पास 119 है, 17 सते 119, मतलब 119 देखते ही आपको आ जाना चाहिए। 17 सते 119 है, एक सौ तिरपन देखते ही 17 नवा एक सौ तिरपन है, तो हम 17 से काटेंगे। अब जानते हैं ना, एक संख्या से दोनों को काटा जाता है, तो हमारे पास अभी एक सौ तिरपन है तो 17 नवा एक सौ तिरपन, और हमारे पास 119 है तो 17 सते 119, हमने 7 लिख दिया, ठीक है ना। अब बाद में इसे मन की आंखों में भी देख के आप वर्बली कर सकते हैं, वो भी सिखाऊंगा मैं। फिर अब देखो 323 है तो 17 उन्नीसवां 323 है और 17 चौदहवां 238 है, ये देखिए दिखा रहा है इसको। तो आप क्या करते हैं, 17 से काट रहे हैं, 238 को काट रहे हैं तो 14 कर दिए, ठीक है। और इधर 17 14 आपका 238 हुआ और 17 उन्नीसवां ये जो है 19 हुआ, ये आपका 323 हुआ। अब देखिए 7 दूनी 14 है, 7 से आपने 14 काट दिया तो 2 हुआ। अब 9 को 2 से गुना किया 18 बटे उन्नीस, जैसा मैंने कहा था कि केवल 7 दिन में। और साथ साथ में मैं जानता हूं जो ऑफिस जाते हैं, ये कार्ड वार्ड डब्बे उब्बे लेके तो जा नहीं सकते, तो उनके लिए फ्री में करने का एक व्यवस्था किया कि जो आ, मैं कुछ बातों को और बोलूंगा, उसके बाद जो है इसके वीडियो के अंत में दूंगा मैं, मतलब बीच में दूंगा मैं, कि आप फ्री में ये सारे चीज को आप कैसे कर सकते हैं। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। अब मैं एक ऐलान करूंगा। देखिए मॉक सीरीज आप में से कोई एसएससी दे रहा होगा, बैंक का दे रहा होगा, रेलवे का दे रहा होगा, इंश्योरेंस का दे रहा होगा। ये देखिए बारह सौ उनसठ के जगह पर ये 410 में। अभी देखिए महाघोष करके जो है ना क्या लिखा हुआ है, 799 में भी आ गया है, लेकिन ये टेक्स्ट बुक का है और ये 410 रुपए में सेम टेक्स्ट बुक का है, 410 रुपए में है। और अगर उसके साथ सारा स्टडी मटेरियल के साथ लेना चाहते हैं ग्यारह सौ रुपए में लिमिटेड ऑफर है, जबकि पूरा कॉस्ट जो होता है किसी भी जगह जाइए पांच हजार पांच सौ उनसठ में होता है। बातों को थोड़ा अच्छी तरह समझ लीजिए, ग्यारह सौ रुपए में तो आपके पास अगर आप खाली मॉक टेस्ट चाहिए आपका तैयार है तब तो 410 में चले जाइए, कहीं कहीं नहीं मिलेगा दोस्त, और नहीं तो ग्यारह सौ रुपए में। तो अभी आपके पास क्लियर, मैं फिर से बोलता हूं कि देखिए इस 410 में ये arithmetic, advance math, GA, English, reasoning नहीं मिलेगा। मैं जो 1100 की जो पोस्ट कर रहा हूं, अभी जो मैं बोल रहा हूं उसमें देखें कि मॉक सीरीज में क्या क्या है, ठीक है ना।
तो 1888 टेस्ट है रेलवे का, उसमें RRB NTPC का एक हजार संतानवे है, आरआरबी जूनियर ट्रांसलेटर का जो है 10 टेस्ट दिया हुआ है, आरआरबी ग्रुप डी का 645 टेस्ट दिया हुआ है, RRB Alp का जो है आ, मतलब लोको पायलट का है 67 टेस्ट है, आरआरबी जूनियर इंजीनियर का 21 टेस्ट है। फिर देखो आठ हजार अंठानवे टेस्ट एसएससी का है, जिसमें एसएससी जीडी का 641 टेस्ट है, दिल्ली पुलिस का 232 टेस्ट है, एसएससी सीपीओ का एक सौ बिरानवे टेस्ट है, एसएससी सेलेक्ट सिलेक्शन पोस्ट जो है वो 138 टेस्ट है, एसएससी सीजीएल का सोलह सौ छियानवे टेस्ट है, SSC CHSL का ग्यारह सौ बावन टेस्ट है, एसएससी एफसीआई का 319 टेस्ट है, एसएससी स्टेनो का 103 टेस्ट है, एसएससी हेड कांस्टेबल का 121 टेस्ट है, SSC junior engineer, mechanical engineer, civil engineer, electrical engineer का 1300 टेस्ट है। अब बैंक के बारे में आते हैं, अच्छा रेलवे के बारे में आते हैं। रेलवे का दो हजार अंठावन टेस्ट है। ओ सॉरी सॉरी ये बैंक का है, रेलवे तो मैंने कर ही दिया, सॉरी ये बैंक का है डियर। एसबीआई क्लर्क का एक सौ तैंतीस टेस्ट है, एसबीआई पीओ का तीन सौ छियासी टेस्ट है, IBPS Clerk का दो सौ उनचालीस टेस्ट है, IBPS PO का सात सौ उनतीस टेस्ट है, आईबीपीएस एसओ का सॉरी ये ये भी शायद छूट गया होगा, ये सात सौ उनतीस नहीं हो सकता, ये एक सौ बाईस या तेईस है, ठीक है ना। एग्रीकल्चर ये फील्ड ऑफिसर का जो 91 टेस्ट है, फिर आरआरबी ऑफिस असिस्टेंट, फिर है कि RBI group B, RBI assistant, ये सब मिलाकर 512 टेस्ट है। तो आप समझ सकते हैं कि ये करीब करीब जो है आपका जो टेस्ट है, ये सारा टेस्ट आपको 410 रुपए में मिलेगा, ये टेस्ट है। लेकिन अगर आपको बेसिक से सीखना है, मैथ जैसे एरिथमेटिक हुआ, एडवांस मैथ हुआ, जनरल अवेयरनेस हुआ, इंग्लिश एकदम बेसिक से, रीजनिंग, तो इसके लिए सात सौ बीस बीस वीडियो होते हैं, मतलब तथ्य मत समझाते हैं। तो इसके साथ साथ और प्रैक्टिस सेट 200 है, ठीक है ना, तो वो आपको ग्यारह सौ रुपये मिलता है प्लस टैक्स है। तो 410 से 1100 मतलब 690 रुपया अगर आप ज्यादा देते हैं, तो इसके साथ साथ प्रैक्टिस सेट 200, वो आप जो हम मेरे क्लास करते जानते हैं कि रट्टा मारने के लिए बड़ी तेजी के साथ करवा देता है ये। फिर मैथ एकदम एरिथमेटिक एडवांस जीरो लेवल से, ठीक है ना। जीए, जनरल अवेयरनेस, इंग्लिश, अगर आप ग्रुप डी वगैरह जीडी वगैरह दे रहे हैं, सीजीएल सीपी, सीपीओ दे रहे हैं, रीजनिंग, इसके 720 है। मतलब एक बार खरीद लेते हो तो प्रॉब्लम खत्म। आपका मॉक टेस्ट के पे भी पेपर आ गए, आपके एंटायर वीडियो आ गए, प्रैक्टिस सेट के पेपर आ गए, सब कुछ, और साथ साथ में आपके जो है बैच में आपकी एंट्री हो गई, तो लाइव क्लास भी साथ में चलता है। तो आशा करता हूं, अब देखिए फिर से मैं याद दिला देता हूं, मॉक सीरीज का यहीं पे मैं बताने वाला हूं फ्री कोर्स के लिए क्या करना है आपको, मतलब वो जो आप बड़े-बड़े जो काटना पीटना होता है उसे कैसे करेंगे। तो देखिए एसएससी का अभी मॉक सीरीज के बारे में टोटल बता दिया। एसएससी बैंकिंग रेलवे इंश्योरेंस जो है पावर्ड बाय टेक्स्ट बुक है, ये वनली मॉक टेस्ट है, सात सौ निन्यानवे रुपया अभी दूसरे जगह चल रहा है, ये 410 में है, ठीक है ना। अब ये आपके लिए एक ऐप को इंस्टॉल करना होगा, जो जिनका ऐप मेरा ऐप इंस्टॉल किया उनके लिए कोई प्रॉब्लम नहीं है, वो तो सीधा सीधा उनको मिल जाएगा। और दूसरा है, ये कल आपको होगा, आज ये अपलोड नहीं हुआ है कि दिस कोर्स, मतलब जिनको ऐसा नहीं कि इसको दोनों को खरीदना है, इसके अंदर में ये मॉक सीरीज है, प्लस 720 वीडियो है और प्लस 200 आपके पीएस मतलब प्रैक्टिस सेट है, इसी के अंदर में है, ये ग्यारह सौ रुपए में है। और देखिए इस अभी थोड़े देर में यहाँ पर जो है, जब तक मैं बोलता रहूंगा कि फ्री में आप कैसे मेरे ऐप में जाकर कैसे वो जो मानव कैलकुलेटर तेजी से गुना भाग का कोर्स जो अभी फ्री बैच मेरा चल रहा है उसमें आप कैसे जाएंगे, तो उसका लिंक यहां पर भी आ जाएगा, नहीं तो मैंने डिस्क्रिप्शन पे दिया ही हुआ है। तो क्या करना होगा, जो ऐप यहां से करें या यहां से करें, जैसे ही ऐप को इंस्टॉल करेंगे, देखिए ऐप इंस्टॉल करने के लिए वो आपका फोन नंबर मांग, मांगेगा। और सबसे बड़ी बात है ये ऐप जो है, ये ऐप जो है आपके आ, क्या कहते हैं, एक प्रसिद्ध ऐप है, ठीक है ना। तो उसके अंदर में जाने के बाद जैसे ही आप ओटीपी आपको आएगा, ओटीपी डालेंगे, तुरंत आपके पास मैसेज आएगा कि आपको कौन सा कोर्स चाहिए। तो चाहे हिंदी में लिखे चाहे इंग्लिश में लिखे, लिखेंगे फ्री मानव कैलकुलेटर, मतलब जिन्हें आ, इस फ्री का ये कोर्स करना है, मतलब कागज वागज काटना नहीं है, वहीं पे कर लेना है, तो वहां पर उन्हें फ्री मानव कैलकुलेटर लिखना है। और जैसे ही आता है तो वो आपको एक बैच में डाल दिया जाएगा। तो बैच में जो है ये जो आपको स्टोर में जब जाएंगे, जब भी आप ऐप को खोलते हैं तो स्टोर में जब जाएंगे ये सारे चीज रखे हुए होंगे, ठीक है ना। मानव कैलकुलेटर अभी भी हमने पेड तो है, पेड को हटा दूंगा। ये जो फ्री कोर्स है जो अब देखा आपने, वो सारा चीज का जो है चार सौ रुपये अभी हमने हंड्रेड परसेंट फ्री रखा है। तो जिन्हें लगता है कि भाई कैलकुलेशन में प्रॉब्लम होता है उनके लिए तो एक सबसे बड़ी चीज है। लेकिन आपको ऐप में तो हजारों लोग घुसे हुए हैं, आपके पास जैसे ही वो मैसेज आता है तुरंत आपको लिखना है फ्री मानव कैलकुलेटर। हो सकता है यहां तक अभी तक आपका आ चुका होगा, आ, क्या कहते हैं इसके ऊपर कुछ चढ़ा हुआ होगा, अगर नहीं चढ़, यहाँ पे चढ़ा है तो इसी पे क्लिक करेंगे तो सीधा आ, वेबसाइट में, वेबसाइट कह रहा हूँ, ऐप में पहुंच जाएंगे, ऐप को इंस्टॉल कर लेंगे, नहीं तो नीचे लिंक दिया हुआ है। जिन्हें सही लगता है, जिन्हें लगता है कि सबकी जरूरत नहीं है, उन्हें भी बहुत बहुत धन्यवाद कि आपने इस क्लास को किया। और बस एक ही है, जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब करें और बेल बटन को दबाएं, जिससे कि मेरा रिश्ता आपसे बना रहे। अभी हम तो अगले कुछ दिन के अंदर में, ऐसे तो हर रात नौ बजे आप जानते ही हैं कि मैं अभी जो है सिंप्लीफिकेशन के मतलब मैक्स मिनिमम कागज कलम के बैंक के लिए करवा रहा हूं, जो कोर्स इसके अंदर में भी आपको मिलेगा, और साथ साथ मैं DI की कोर्स करवा रहा हूं। इसके साथ साथ जो पुलिस का और जो सीपीओ का आ रहा है, ये दोनों भी चालू हो जाएगा और उनके भी ऐसे वो तो काफी कम में आएंगे, वो पूरा कोर्स के साथ मॉक सीरीज। क्या कि देखिए आज की डेट में पूरी तैयारी है ना, तो आपको पढ़ना भी है, मॉक भी लगाना है, तभी जाके संपूर्णता आएगा। तो ठीक है ना। तो आशा करता हूं कि मैंने अपने बातों को स्पष्ट रूप से आपके पास रख पाया हूं। आपने समय दिया, इसलिए आप सभी को मेरा बहुत बहुत धन्यवाद।